Hello friends, आज के इस वीडियो में हम लोग फ्रिल वाली स्लीव्स बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए ये हमने एक पट्टी ली हुई है जिससे हम फ्रिल बनाएंगे। तो ये हमारी पट्टी जो है ये दो इंच के लगभग है चौड़ाई में, ठीक है। लंबाई में तो आपको अपने स्लीव्स के अकॉर्डिंग लेना होगा और फ्रिल के हिसाब से जितनी भी आप फ्रिल जैसे भी डालना चाहो, घनी या फिर थोड़ी दूर दूर में। तो इस तरह से यहाँ पर हमको फ्रिल डाल देना है। तो यहाँ पर पेचकस की सहायता से छोटी छोटी सी चुन्नट डालते हुए सिलाई लगा लेनी है एक साइड से। तो बस इस तरह से यहाँ पर हम पूरी पट्टी में सिलाई लगा लेंगे फ्रिल को बनाते हुए। तो ये हमारी फ्रिल पूरी बनके कंप्लीट हो गई है, इस तरह से देख सकते हो। अब इसको बनाने के बाद हम क्या करेंगे, अपना अस्तर वाला स्लीव्स लेंगे जो हमने अस्तर कट किया हुआ है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने फ्रिल बनाया हुआ है इसको इस तरह से रखेंगे। ये देखो, पहले तो इसको सही से पूरा ओपन कर लेना है, सीधी कर लेना है और इसको हम इस तरह से रखेंगे। तो जो हमारा मार्जिन वाला कपड़ा है उसको हम बाहर की साइड को रखेंगे और जो हमारा मतलब कि जो फ्रिल वाला साइड है उसको अंदर के साइड को आप देख सकते हो वीडियो में, अच्छे से समझ सकते हो कि किस तरह से मैंने रखा हुआ है। अब इसके बाद हम ले लेंगे अपना मेन फैब्रिक। तो मेन फैब्रिक को हम क्या करेंगे, सीधा साइड को ऊपर की साइड को रखेंगे। अब हम सीधे साइड में अपने फ्रिल को अंदर की साइड रखते हुए यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा लेना है और अस्तर को ऊपर की साइड रखना है। आप देख सकते हो फ्रिल हमारा बीच में है, अस्तर ऊपर है और सीधे साइड में रखा हुआ है। अब हम इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे ऐसे, और फोल्ड करने के बाद अच्छे से हाथ से प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद अब हम ऊपर से सिलाई लगा लेंगे इसमें। तो बस यहाँ पर हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारी फ्रिल जो है ये अच्छे से कवर हो जाती है, मार्जिन बिल्कुल बाहर नहीं होता है और यहाँ पर अच्छी फिनिशिंग आती है। अब हम क्या करेंगे, मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक पर सिलाई लगा लेंगे अच्छी फिनिशिंग के साथ में। तो बस इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा अस्तर के बराबर से हमको इसको कट कर देना है। ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया। तो देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में हमारी स्लीव्स बनके रेडी हुई है, बिल्कुल भी मार्जिन नहीं दिख रहा है। अब इसके बाद यहाँ पर आपकी जो भी लेस वगैरह हो वो आप लगा सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी ही वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।